नमस्कार आप देख रहे हैं हुंकार 24 से अबन मैं आप देशार देनू चोहान हुंकार मिले की महासरवेकार दूसर दिन पौन बने का भात का अगला परधा मंतरी जैसा कि आप देख रहे हैं कि लगातार हम इस पात का सरवेक कर रहेंगी 2019 में होने वाले लोकसवाद करेंगी वर्त्मान पधामंदी नेदमोदी के कामों से जनता कितनी संतुष्थ है कि जनता के अप्पिक्साओं पर पधामंदी कि खरे उत्रहे हैं यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा पधामंदी नेदमोदी की विकल्व के रूप में क्या कोई दूसरा चेहरा सामने हैं तुकलकाबाद मैटो स्टेशन के सामने जहां पर आते जाते लोगों से बाते करेंगे और जानेंगे कैसा है जनता का मोड दोजा उन्निस में देज का पधा मंतिया आप किसे चुनेंगे नरेंदर मोधी को राहूल गांदी या नितिस कुमार इस पकली योगे नहीं है तो आप तो कौंगर सरकार को क्यों नहीं लाएंगे जी अपको क्या कमी तेखी जी उसमें अबने लगालें जी नोट बंदी के लिए तो कुछ मिलेगी ने तो किस अमीर को लगते हुँ देखा नी कोई ऐसा अमीर नहीं लगा हुआ जो गवाँ यह ज़ीब कि मोधी और मोधी कोई और नहीं है क्या राहूल गांदी इस पर प्लिए योगी निया है योगता की आप बात कर रहे हो इसका दूर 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 तक सोचना भी अपने आप में एक आत्म किलानी हूँ कि मोधी सरकार में आपको क्या कमी दिखी सारी कमियां मोधी सरकार के अंदर आम पबलिक को बहुत परेशानी है और जो गरीब हो गरीब होता जा रहा है जो अमीर अमीर होता जा रहा है सारी कमियां उसके अंदर अच्छा ही हैं क्या है होगा ने तो किसीना बहला किया है नहीं कि अध्या तुने किसी के लिए हमाले कुछ बहला करता था हम उसके लिए चुनते भी बस इस फाज़ब Most कि अधिजी को सुने और किसमेंगे कांग्रेश को ने जाएगी वोदी में आपको क्या कमीनित आई पुद्रवना को साग लगा दो है कांग्रेश को बनेगो कांग्रेश को बनेगो कांग्रेश ही बनेगी जैसा कि आपने देखा और इस सर्वे रिपोर्ट के दूसे दिंग के जरिये आज भी पधामंदी ने मोदी का नाम सबसे आगे चल रहा है हमें लोगों से बातचित की तो उनका यही कहना है कि 2019 में भी पधामंदी के रूप में पधा नरेन मोदी को देखना ही चाहेंगी एक तरफ जहां राहूल गांदी की बात कहीं वहाँ जन्ता ने उनमें राजनीपी की समझ कम बताई है वहीं दूसरी तरफ किसी अन्यानेता के अंदर पधामंदी की काविलत को नजर अंदाज क कर रही है जलता आप देखते रहें हुंका 24-7 धन्यवाद